हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम हिंदी पढ़ना सीखेंगे, यानी Hindi Reading Practise कहानी के माध्यम से। कहानी के हर एक शब्द को पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर डू सब्सक्राइब। कहानी का शीर्षक है किसान और कुआं। एक दिन एक किसान अपने खेत जोतने के लिए पानी के स्रोत की तलाश कर रहा था। तभी उसने अपने पड़ोसी से एक कुआं खरीदा। हालाँकि पड़ोसी चालाक था। अगले दिन जब किसान अपने कुएं से पानी भरने आया तो पड़ोसी ने उससे पानी लेने से मना कर दिया। जब किसान ने इसका कारण पूछा तो पड़ोसी ने उत्तर दिया, मैंने तुम्हें कुआं बेचा था, पानी नहीं, और चला गया। व्याकुल होकर किसान न्याय मांगने के लिए सम्राट के पास गया। उन्होंने समझाया कि क्या हुआ था। बादशाह ने अपने नौ में से एक और सबसे बुद्धिमान दरबारी बीरबल को बुलाया। बीरबल ने पड़ोसी से प्रश्न किया, तुम किसान को कुएं से पानी क्यों नहीं लेने देते? तुमने किसान को कुआं बेच दिया। पड़ोसी ने जवाब दिया, बीरबल, मैंने किसान को कुआं तो बेचा था, लेकिन कुआं का पानी नहीं। उसे कुएं से पानी निकालने का कोई अधिकार नहीं है। बीरबल ने कहा, देखो, चूंकि तुमने कुआं बेच दिया है, इसलिए तुम्हें किसान के कुएं में पानी रखने का कोई अधिकार नहीं है। या तो आप किसान को किराया दे या इसे तुरंत हटा ले। यह महसूस करते हुए कि उसकी योजना विफल हो गई, पड़ोसी ने माफ़ी मांगी और घर चला गया। Thanks for watching.